आप देख रहे हैं रास्ट्रिय हिंदी न्यूज ग्यान विभाग ने ताजा बोलेटिन में कहा है कि 15 जून को ये उत्तरी गुजरात तट से टकरा सकता है वहीं आइमदी ने तूफान से बड़े पैमाले पर नुकसान का अंदेशा भी जताया है इसके प्रभाप से गुजरात के तट के पास अभी से उची-उची लहरे उठने लगी है वहीं तटिये शहर मुंबई हाई ऐलर्ट पर है तो गुजरात में तटिये एलाकों से 75-100 लोगों को हटा आया गया है वहीं तीनों सेना ऐलर्ट पर है साथी विपर जोई के चलते पस्चिम रेल्वे ने गुजरात के तटवर्ती इलाकों में जाने वाली सरसट ट्रेनों को रद्द कर दिया है देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये राश्ट्रिय हिंदी न्यूज जैहिंद आप देख रहे हैं राश्ट्रिय हिंदी न्यूज